확 Leben is back to channel दोस्तोर के किसे बाद हम सूरो टारिक वीडियो बंद भी स्क्राइरोफ कृटर इसलिए फजी गरा बियाँ कि फोह अ करप cash शोटन थो नल्य जो है छीमSoate यह है दो bara को दिखरा होगा और दोकी नेंगर को हम लोग द्जज़ाएं करेदे पर चले बाली के तरफ यह है दोस्तों बाली और यहां से सुरू होता है बाली का ब्रिज घंगा को हमें क्रॉस करना है तो हम लोग बाली प्रीज होग धर्य भी आप देख सकते हैं विदर बहुत अच्छा से साफ नहीं हुआ है फॉक टाइप का ही रह चुका है तो दोस्तों यह ब्रीज में हम लोग पहली बार स्कूटी में पार कर रहे हैं मैं तो कभी ऐसे पार नहीं की और हम लोग चलते-चलते बहुत स्टेशन आगे आज चुके हैं यह है बोधियबाटी बोधियबाटी में दोस्तों फाटक का कुछ प्रॉब्लम था तो यहां पे पार करने में बहुत ही डर लग रहा था दोस्तों लेकिन हम लोग क्रॉस कर गए तो जैसे कि मैंने आपको पहले बताया है कि यहां पे आज के दिंपे बैंडल वाक करते हैं तो देख सकते दोस्तों लोग जो है पुरे जुन्ट बनाके जा रहे हैं बैंडल चर्च के लिए कोई-कोई तो बहुत मन्नत भी मांगते हैं और मन्नत पूरा भी होता है तो बहुत कोई दोस्तों खाली पैर में भी चल रहे थे उन लोग के लिए सच्पे बहुत ही यह एक मन का साहज भी चाहिए कि आप खाली बैर चल सके तो दोस्तों यहां से आप में डोड से हम लोग को कर लेना है इस पर से दिख सकते हैं एक और अधर बैंडल के मरियम को लेकर जा रही है बैंडल चर्च पर तो हम लोग अब पहुंच गए दोस्तों एक्जैक्ट बैंडल के बाहर किया धूस्तों बैंडल चर्च का मीन गेट तो दोस्तों यह जो चर्च है तो दोस्तों बैंडल चर्च जो है हमारे वीश्टल पैंगाल का सबसे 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 पुराना च़फ है दोस्तों और यह जोसे यह 1660 में पाउंड हुआ था और बैंडल चर्च जो है दोस्तों सुबा के 8 बजे से सामके 455 तक खुले रहते हैं हर दिन विजटर्स एलाओ है और यहां पर यह चर्च में बुसने के लिए कोई भी इंट्री फीस यानि प्रवेश मुलिया नहीं है इसमें आप पर दिली आ सकते हैं यहां पर केंडल वगेरा खरीच सकते हैं केंडल जला सकते हैं अपनी मन की मुराद बोल सकते हैं बहुत यहां पर बहुत कोई अपना मनत मांते हैं अपनी मन की मुराद कहते हैं भगवान से ऑदी फरी आप Also अपलोगर कर यह यह वीडियो अच्छा रग रहा होगा आप बैंडल यहां पर देख सकते हैं अपहों आइते आप जाए आपते कोई भी बैंडल लोकल पकड़के इजी ली बैंडल पर आ सकते हैं और बैंडल स्टेशन से आपको बैंडल चर्च के लिए 20 रुपए का आटो मिलता है पर परसर आप उसमें चड़के इजी ली बैंडल चर्च पहुंच सकते हैं और बैंडल चर्च जो है 1st January और 25 डिसेंबर को विजिटर्स के लिए बंध रहते हैं तो यह है डोस्तों एक्चल बेंडल की माता मरियम जो नाव पर सवार है गाह जाता है कि देよろ पर आई थी तो इसी लिए ही उनका उस मुर्ति का अनुकरन करके यहां पर बनाया हुआ है दोस्तों और यहां पर देख सकते हैं मदल मेरी का ग्रोटो है यहां पर सब कोई अपना कैंडल जला रहे हैं अगरपतिया जला रहे हैं और जो भी अपने प्रेयर करने हैं वो सब कोछेन के थे हुआ हिए और जो लोग दोस्तों बैंडल वक पे आए थे उन लोग प्राथना करते हुए कोई-कोई घुटनी गारते हुए रोजरी माला-बिंती करते हुए कंडेल पकड़े हाथ में ऊपर चर रहे हैं ऊपर कीमाता मरियम को केंदल एक करने के लिए और दोस्तों यहाँ पे इसकुन लोगों के लिए अलग से सीरी एक छोड़ दिया गया है उसमें normal हमी लोग नहें चींड रहे हैं सीफ प्रेयर बाले लोग झाल रहे हैं तो यहां पर देसे पोपॉस की रशुदर टियारे मिल रहे हैं तो मैंने दो टियारा अपने घर के बड़े वाले जो मदर भैलंकिनी का स्टैचू है उनकी एक लिया है और एक दो सुजाना ली है और यह है दोस्तो बैंडल के पीछे तरप का ग्यूव मत्या बैंडल अगरा फॉर्विजर में आ सकते हैं तो इधर ही पार्क कर सकते हैं इस्पेशली एक रिश्ट्रस लोग के लिए हैं सब के लिए नहीं है तो दोस्तो बैंडल से इस हम लोगो को खुमना हो गया तो हम लोग दिधर पुपली से निकल रहे हैं दोस्तों तो हम लोग देली सुगन था यह जो है पूरा गाउं आवला फिलिंग आ रहा था देखके तो बहुत ही अच्छा लग रहा था दोस्तों तैसे शाम के टाइम हम लोग नजारा देखते हुए चल पड़े कोलकता की योर यानि अपने घर की योर यहां से हमारी घर का डिस्टेंस था और मैंने देखा 42 किलोमीटर जो भी बहुत ही दूर है लेकिन क्या कर सकते हैं हम लोग स्कुटी में ही आय थे तो मज़ा भी आया दोस्तों ठंडा भी बहुत लगा हम लोगों खो जैसे की लेख सकते हैं मैंने नाफ वगेरा सारा कुछ रापी कर दिया है और सुजाना को भी मैंने इ आया था और लुटा एम्बियंस भी बहुत हाँ शा था ये वाला ठाबा जबी आप बेडी रोड से खाली के दरख से होगी बुझरे तो ये वाले धाबे में आप जरू रिजबार के जीट करें बहुत यच्छी चाय और बहुत यच्छी मोमो में दिलेंगे सारे चिकन वा अपतर दोस्तों यहां Pe dr comme a suchOS लहाँ चाय पिरे नहीं हूबहुत ही मज़े से रिकटागा में पिकने में मोधी मसा आ रहा था दोखों कि हम लोग 4 kim 145 comment г CD हम भोजों चलके आये क्चैनिक में तो हम लोग भूबहुत ही चंदा लग रहा था वो दोस्तो तक्तिमेश्वर मंबिर है जो राइट सेज़ता हों जोखेने np. तो दोक्रीनीशर के जब फेमस मंदिर है तका पदेट छफ जब नगहें यह दखेश्वर काडी मली तो हम लोग नजारा को इंजाय करते हुए शुबा से साथ दोपहर दोपहर से लाद